नमस्कार दोस्तों, मैं अमन आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं एक और नई वीडियो में। दोस्तों देखिए, हम DIXON TECHNOLOGIES की बात कर रहा हूं। DIXON TECHNOLOGIES क्या वापस से 20,000 पे जाने वाला है और 27 मई के बाद क्यों है इसमें खास, तो ये सब कुछ आपको पता लगने वाला है इस वीडियो में, तो लास्ट तक जरूर बने रहिए दोस्तों। डिटेल में बात करने वाले हैं DIXON TECHNOLOGIES के बारे में। दोस्तों देखिए, DIXON TECHNOLOGIES में अगर आपने निवेश किया है तो इससे पहले आपके लिए बहुत से ऐसे चांसेस मिले जहां पर DIXON TECHNOLOGIES आपको सस्ते प्राइस पे भी मिल रहा था। तो अभी अगर बात करें कि इसमें फ्रेश बाइंग पोजीशन कब लें और किस प्राइस पे लेनी चाहिए, तो इन सब चीज़ों को समझने के लिए थोड़ा सा आप कंपनी के बारे में डिटेल से समझ लीजिए। देखिए, 27 मई को इनका आने वाला है क्यू फोर का रिजल्ट। तो अभी आपके पास एक बहुत ही शानदार मौका है। अगर आपके पास शेयर है तो, तो ऑलरेडी आपके पास एक अच्छा एडवांटेज है, और अगर आपके पास शेयर नहीं है तो अभी आपके पास एक बहुत ही अच्छा एडवांटेज ये रहेगा कि 27 मई को जो इनका रिजल्ट आएगा वहाँ पर आपके लिए कंपनी के बारे में ये भी समझ में आ जाएगा कि ये रिजल्ट अपने किस तरह से आपको दिखाने वाले हैं इस बार। क्योंकि जिस तरह से आप यहाँ देखेंगे कि इनके जो पिछले रिजल्ट आए थे काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस देखने के लिए मिल रही है, और इस बार जो माहौल है वो और भी शानदार हमें दिखाई दे रहा है। तो हम ये चीज़ समझ सकते हैं कि इस बार जो इनका रिजल्ट आने वाला है वो बहुत ही शानदार रहने वाला है। दूसरी बात दोस्तों, 27 मई के बाद शेयर भागने की पूरी तैयारी में है। उसकी वजह क्या है कि ये फंड रेजिंग के ऊपर इनकी बोर्ड मीटिंग भी होने वाली है। तो आप जानते होंगे फंड रेजिंग किसी भी कंपनी के लिए एक बहुत ही पॉजिटिव न्यूज होती है, पॉजिटिव पॉइंट होता है, जिसके बेसिस पे आप समझ सकते हैं कि कंपनी कुछ ना कुछ नया करने वाली है और फ्यूचर में वो अपने बिजनेस को आगे लेकर के जाने की तरफ कदम बढ़ा रहे हैं। इसी बेसिस पे आपको फंड रेजिंग होते हुए दिखाई देती है। कंपनी की बात करें तो कंपनी आप जानते ही होंगे, अगर नहीं जानते हैं तो भी आप थोड़ा सा शॉर्ट में समझ लीजिए कि इलेक्ट्रॉनिक्स मैन्युफैक्चरिंग है। बहुत बड़े-बड़े ब्रांड्स के लिए ये अपने प्रोडक्ट मैन्युफैक्चर करके देते हैं, दूसरे के अब उसकी ब्रांडिंग करके उसको सेल करते हैं। जैसे चाहे मान लीजिए सैमसंग या एम आई या कोई भी, उनके प्रोडक्ट ये मैन्युफैक्चर करते हैं और ये सेल करते हैं। तो ये सब कुछ आपको वहाँ पर देखने के लिए मिलता है DIXON TECHNOLOGIES में। वहीं अगर बात करें तो रेवेन्यू आप 2020 में देख सकते हैं। पहले ये कंपनी एक स्मॉल कैप कंपनी थी और आज ये मिड कैप कंपनी बन चुकी है। वहीं अब धीरे-धीरे फ्यूचर में आपके लिए यही कंपनी मिड कैप से लार्ज कैप बनते हुए नजर आने वाली है। तो वही चीज़ कहने का मतलब ये है कि अगर आपके पास शेयर है, आप अगर बिना डरे किसी भी बिना ज़्यादा ये सोचे कि कंपनी का आज प्राइस उनतालीस सौ है, कल ये अड़तीस सौ रह गया तो आज मैं इसको बेचूं या ना बेचूं, ये अगर आपके मन में नहीं आता है, आप लॉन्ग टर्म के लिए इसमें बने रहते हैं तो आपके लिए फ्यूचर में आप ये समझ सकते हैं कि आपको ये शेयर कहाँ से कहाँ लेकर के जाने वाला है। प्राइस जो ट्वेंटी थाउजेंड का, तो दोस्तों बेशक ये इस प्राइस को अभी एक दो महीने में टच करे या ना करे, क्योंकि एक दो महीने में टच नहीं होगा, लेकिन आपको ये प्राइस वापस से शेयर में देखने के लिए मिल जाएगा। और रही बात शेयर की, तो यहाँ पर आपके लिए कुछ टाइम बाद बोनस भी देखने को मिलने वाला है, क्योंकि देखिए अभी इनकी जो क्वांटिटी है शेयर की बहुत ज़्यादा कम है, लिमिटेड है, इस वजह से थोड़ा ट्रेडिंग भी कम हो पाती है। लेकिन आप देखेंगे जैसे जैसे कंपनी में ग्रोथ आएगी, आपको वहाँ पर जैसे अभी ये स्प्लिट देखने के लिए मिला, अब उसके बाद आपको बोनस भी देखने को मिलेगा। लेकिन ये सारी चीज़ें लॉन्ग टर्म में ही फ़ायदा देती हैं। अगर आपके पास आ रही है न्यूज़ कि आज मिलेगा बोनस की है खबर, तो आप उस दिन करते हैं उसको बाय, तो आपने उसमें कोई भी प्रॉफिट नहीं कमाया है, क्योंकि ये चीज़ आपको पता होगी बोनस शेयर के बाद जो भी प्राइस होता है वो उसी रेशियो में बदल जाता है। तो कुल मिलाकर के आपको वहां पर शॉर्ट टर्म में कोई भी प्रॉफिट नहीं होता है, आपको सिर्फ और सिर्फ लॉन्ग टर्म में प्रॉफिट होता है। कंपनी की बात करें तो कंपनी बहुत ही ज़्यादा शानदार देखने के लिए मिल रही है और इस समय कंपनी में ज़रूर थोड़ी बहुत आपको अप एंड डाउन देखने के लिए मिले। जैसे कि अगर एक मंथ का चार्ट देखते हैं तो यहाँ पे आपको दिखेगा कहाँ ये स्प्लिट के बाद इसमें एक ऐसी गिरावट देखने के लिए मिली और शेयर नीचे की तरफ सीधे भागना शुरू हो गया था। यहाँ आप देख सकते हैं, जैसे कि अगर यहाँ जाएंगे, यहाँ से हुआ था स्प्लिट और उसके बाद शेयर में बन गई गिरावट, वापस तेजी आई फिर से नीचे की तरफ। लेकिन आप ओवरऑल देखें तो अभी छः मंथ में शेयर 84% का प्रॉफिट निकाल के दे रहा है, जो किसी भी मिड कैप कंपनी के लिए बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिव पॉइंट है। वहीं अगर बात करें मैक्सिमम चार्ट की, तो आप देखेंगे यहाँ पर मैक्सिमम चार्ट में देखें, अब यहाँ से आपको पता लगेगा पेशेंस कैसे पैसा बना करके देता है और कैसे पेशेंस टूटने से आपको होता है बड़ा लॉस, जो कि आप यहाँ से समझ सकते हैं। मान लीजिए पाँच सौ इकतीस रुपये से आपकी अगर प्राइस 2017 से, उसके बाद आपने 800 के लेवल पे अगर बाय किया और वहीं जाके अगर देखें 2020 तक भी आने की हम पूरी कोशिश कर रहे हैं। देखिए 19 तक यहाँ तक आपके लिए लॉस हो रहा है शुरू से, और अगर हाई लेवल पे देखेंगे उस समय के प्राइस से तो देखिए 50% तक का लॉस। अब जिसका पेशेंस टूटा और उसे कंपनी के बारे में सही से नहीं है जानकारी, तो यही होता है आधी अधूरी जानकारी का लॉस। तो वहाँ पर आपने 50% तक अपना पैसा गवा दिया। लेकिन वही चीज़ जो वहाँ से भी इसमें और प्राइस अपना एवरेज करके बैठे, तो वहाँ से देखिए कितना बड़ा हज़ार परसेंट का रिटर्न आपको मिलते हुए दिखाई दे गया। तो यही चीज़ें होती हैं दोस्तों, लॉन्ग टर्म में बहुत बड़ा गेम खेला सकते हैं, लेकिन शॉर्ट टर्म में आप सिर्फ प्रॉफिट और लॉस की बातें कर सकते हैं। कहाँ आज हफ्ते में दो दिन आपको प्रॉफिट, तीन दिन लॉस, यही चलता रहता है। लेकिन अगर लॉन्ग टर्म में बनेंगे तो आपके लिए होगा बड़ा प्रॉफिट। यहाँ अगर आप देख सकते हैं इस समय कंपनी का मार्केट कैप 23 ट्रिलियन करोड़ रुपीस हो चुका है। पी रेशियो की बात करें तो पी रेशियो बेशक यहाँ पर हाई देखने के लिए मिल रहा है, क्योंकि देखिए आप जानते होंगे जब से इंडिया चाइना के वॉर की वजह से और इस समय भी इंडिया चाइना के हालात अच्छे नहीं हैं, तो उसका बहुत ज़्यादा फायदा DIXON TECHNOLOGIES को देखने के लिए मिल रहा है। और यही चीज़ें इसके लिए एक एडवांटेज है। और एक बार जब कोई ब्रांड स्टेबल हो जाता है और एक बार उसकी मार्केट में पकड़ बन जाती है, तो जब तक वो गलतियाँ नहीं करता है तब तक उसे कोई भी नुकसान नहीं होता है। तो गलती अगर नहीं करते हैं तो लॉन्ग टर्म में ये और भी शानदार रिजल्ट आपको देने वाला है। कंपनी में अगर बात करें तो इस समय आप न्यूज भी देखने के लिए मिल जाएगी। DIXON TECHNOLOGIES में फंड रेजिंग का एक ऑप्शन है जो कि आपके लिए देखने को मिलेगा 27 मई को, जहां पर होने वाली एक इंपॉर्टेंट बोर्ड मीटिंग। उस दिन आएंगे क्यू फोर के रिजल्ट और क्यू फोर के रिजल्ट उम्मीदन बहुत ही ज़्यादा शानदार रहने वाले हैं। तो आपके पास अगर बाइंग करना है तो आप करने के लिए किसी भी प्राइस पे कर सकते हैं। अदरवाइज अगर आप चाहें तो 27 मई को इनका रिजल्ट देखने के बाद आप एक लॉन्ग टर्म का प्लान बना करके थोड़ा सा वेट करके प्रॉफिट बुकिंग होने के बाद आप जून मंथ के फर्स्ट वीक में इसमें एंटर कर सकते हैं। और बाकी अगर आप अभी से इसमें एंट्री लेते हैं तो भी कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है दोस्तों। वीडियो आपको अगर पसंद आई हो तो लाइक बटन जरूर दबाइएगा दोस्तों, और DIXON TECHNOLOGIES को लॉन्ग टर्म के हिसाब से होल्ड करके चलिए, आप इससे कमाएंगे बहुत ही बड़ा मुनाफा। अभी बात करें तो आपके लिए शेयर 4400 रुपये के लेवल तक जाते हुए दिख जाएगा 27 मई के बाद, तो वहां से आपके लिए थोड़ी बहुत प्रॉफिट बुकिंग भी देखने को मिलेगी दोस्तों। वीडियो पसंद आई हो लाइक करके जाना दोस्तों।